कल की क्लास की रिकॉर्डिंग भी मैं आपको शेयर कर दूंगा। हम शुरू करने जा रहे हैं सिंचाई या IRRIGATION। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, ये जो नोट्स हैं ये तो आपको प्रोवाइड हो ही जाएंगे, ये आपको मिल जाएंगे सारे नोट्स वगैरह, लेकिन हम पहले खुद से समझते हैं कि सिंचाई क्या होती है। ठीक है, जनरली लोगों को लगता है कि सिंचाई में जो हमारा नॉर्मल बारिश होती है उसको भी सिंचाई कह दिया जाता है, तो ये बिल्कुल सरासर गलत है। एक बात आप जान लें कि IRRIGATION का मतलब है, जो IRRIGATION की हम बात करते हैं, जिस IRRIGATION की हम बात करते हैं, सिंचाई की बात करते हैं, उस सिंचाई का मतलब है it is man made, यह मानव निर्मित तरीका, it is a man made way to provide water to crops. फसल को जल पहुंचाने के मानवीय साधन है, इस बात को याद रखें। वर्षण सिंचाई नहीं है, रेनफॉल इज नॉट IRRIGATION. वर्षण सिंचाई नहीं है, इस बात को ध्यान रखें। केवल पानी पहुंचाना सिंचाई नहीं होता है। अगर आप आर्टिफिशियल तरीके से पानी पहुंचा रहे हो then it is called as then it is called as IRRIGATION. क्या इतनी बात समझ में आई? I think ये तो बहुत सिंपल है कि IRRIGATION क्या होता है। Man has been using water for IRRIGATION since ancient times. ऐतिहासिक समय से मानव पानी का इस्तेमाल सिंचाई के लिए कर रहा है। Important civilizations of the world have developed on the basis of IRRIGATION management. विश्व की बड़ी से बड़ी सभ्यताएं सिंचाई को मैनेज करने या प्रबंधन करने में ही विकसित हुई हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता।
क्या कोई मुझे, आप लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन तो बहुत बेहतरीन पढ़ के आए हो सिद्धार्थ सर से शहर और गांव के कंसेप्ट में, जल्दी से मुझे बता दो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के लिए कौन सा एरिया फेमस था, कौन सी साइट थी जो वाटर मैनेजमेंट के लिए फेमस थी? इंडस वैली का वो कौन सा क्षेत्र था? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे सुहानी, it is Dholavira. UPSC सवाल पूछ चुका है क्या? जी हाँ, बिल्कुल पूछ चुका है 2021 में। वो कौन सी साइट है जो वाटर मैनेजमेंट के लिए फेमस थी, तो उसका नाम है धोलावीरा। नॉर्मली, सामान्य रूप से ground water and surface water are used for irrigation. सामान्य तौर पे जमीन के अंदर जो पानी मिलता है वो, या फिर सरफेस वाटर का मतलब है रिवर्स, पॉन्ड्स, नदियाँ, झील, ये जो पानी है इसका प्रयोग होता है इरिगेशन में। When water available in these sources, जब इन साधनों में उपलब्ध पानी is taken away, keyword देखिए, कृत्रिम रूप से, artificially, by flowing it और supplying water in required quantities of crops, फसल की आवश्यकता के अनुसार कृत्रिम रूप से जब ग्राउंड वाटर जमीन के नीचे से और धरातलीय पानी या रिवर्स या नालों नदियों से जब इस पानी को कृत्रिम रूप से बहा के फसल की मांग के अनुसार फसल तक पहुंचाया जाता है तो उसे इरिगेशन कहा जाता है। क्या इरिगेशन की परिभाषा समझ में आ गई है? रीड भी करते चलें, जो लिखा हुआ है स्क्रीन पे उसको रीड भी करते चलें, ठीक है। तो इरिगेशन की एक छोटी सी डेफिनेशन लिखेंगे। IRRIGATION is defined as, irrigation is defined as method of providing water to crops from sources like groundwater, rivers, lakes, etc. through artificial means, through artificial means. सिंचाई का तात्पर्य उस पद्धति से है जिसके माध्यम से, सिंचाई का तात्पर्य उस पद्धति से है जिसके माध्यम से कृत्रिम रूप से भूमिगत जल, कृत्रिम रूप से भूमिगत जल, नदियां एवं झील से फसल की जल पूर्ति की जाती है, फसल की जल पूर्ति की जाती है। क्या हम आगे चलें? चलिए, अब ये सब बातें तो होती रहेंगी, पहले आप मुझे खुद से बताइए what is the need for irrigation, आखिर क्या ज़रूरत आ गई इसकी? What is the need for irrigation, आखिर एकदम से ये IRRIGATION की ज़रूरत क्यों आ गई, सिंचाई की ज़रूरत क्यों आ गई? चुपचाप बैठ के समझेंगे पहले और थोड़ा-थोड़ा लिखते चलेंगे कंसेप्ट के हिसाब से। दो टाइप की चीज़ें होती हैं, एक होता है ग्रॉस सोन एरिया, हिंदी में जिसको कहते हैं सकल बुवाई क्षेत्र। समझेंगे, नया शब्द है, बिल्कुल गिव अप करके भगेंगे नहीं कि अरे क्या है, बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ रहा। सकल बुवाई क्षेत्र। और दूसरा होता है नेट सोन एरिया, कुल बुवाई क्षेत्र, कुल बुवाई क्षेत्र।
मैं एक छोटे से एग्जाम्पल से आपको समझा रहा हूं, आपको शायद एक बार में समझ में आ जाए। सपोज करें ये एक खेत है, बुवाई क्षेत्र का मतलब खेत की बात हो रही है। सोन एरिया मतलब वो इलाका जहां पे आप बीज बोते हो, बीज को सो करते हो। सपोज करें ये दो हेक्टेयर है, ये केवल और केवल दो हेक्टेयर जमीन है। जब मैंने आपसे कहा ये दो हेक्टेयर जमीन है, दो हेक्टेयर जमीन को हम आपसे कहेंगे आपकी कुल भूमि कितनी है, टोटल जमीन कितनी है, आप बोलोगे मेरा net sown area N S A दो हेक्टेयर है। मेरा नेट सोन एरिया कुल बुवाई क्षेत्र दो हेक्टेयर है। फिर मैंने आपसे पूछा अच्छा आप इस जमीन पे एक साल में कितनी फसल करते हो, तो आपने कहा साहब मैं एक साल में तीन क्रॉप्स करता हूँ, तीन फसल करता हूँ। एक फसल रबी के मौसम में, एक फसल खरीफ के मौसम में और एक फसल जायद के मौसम में। मतलब ज़मीन तो दो हेक्टेयर है, लेकिन आप इससे फ़ायदा लेते हो two into three equals to छः हेक्टेयर का, क्योंकि एक ही ज़मीन को आप तीन बार बुवाई कर लेते हो। और इसीलिए ये जो एरिया बनता है इसको कहा जाता है ग्रॉस सोन एरिया, सकल बुवाई क्षेत्र। क्या ये समझ में आया कंसेप्ट? ये दोनों शब्द समझ में आए? कुल जमीन कितनी है? दो हेक्टेयर है। That means आपकी टोटल एरिया तो दो ही हेक्टेयर है, लेकिन आप उस दो हेक्टेयर में तीन बार खेती करते हो साल में। तो अगर हम एज अ कंसेप्ट देखें तो वो ज़मीन छः हेक्टेयर ज़मीन का काम देती है आपको। और इसीलिए हम कहेंगे कि आपका जो ग्रॉस सोन एरिया है, सकल बुवाई क्षेत्र है, ग्रॉस मतलब होता है बड़ा, टोटल, वो आपका छः हेक्टेयर है। लेकिन जब हम बात करेंगे कुल कितना है, कुल जमीन कितनी है वो बताओ, तो आप बोलोगे वो मेरा नेट सोन एरिया दो हेक्टेयर है। क्या मेरी ये इतनी सी बात समझ में आई है? बताएं, जल्दी बताएं। डाउट हो तो पूछ सकते हैं, कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं।
ठीक है, तो अब भारत को क्यों ज़रूरत है IRRIGATION की? इस बात को बहुत ध्यान से समझें कि भारत को क्यों IRRIGATION की ज़रूरत है। किसी का माइक चालू है बेटा। India has gross sown area, India has gross sown area of 200 million hectare. Bharat में ग्रॉस सोन एरिया 200 मिलियन हेक्टेयर है। किसी एक बच्चे का माइक चालू है बेटा, ये फेलो जेस्चर कौन है? प्लीज माइक ऑफ करें बेटा। India has gross sown area of 200 million hectare, 200 million hectare gross sown area है। नेट सोन एरिया, कुल खेती की जमीन कितनी है? नेट सोन एरिया, कुल बुवाई क्षेत्र कितना है? वो है 145 मिलियन हेक्टेयर। आप इस आंकड़े से क्या पता कर सकते हो, बताएं मुझे। आप इस आंकड़े से क्या अनुमान लगा सकते हो? मैं आपसे जानना चाहता हूं। चलो देखो, अच्छा, अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि किसी इलाके, किसी देश का नेट सोन एरिया या कुल खेती करने की ज़मीन 145 मिलियन हेक्टेयर है, अगर इसमें साल में तीन फसल हो रही होती, अगर इसमें साल में तीन फसल हो रही होती तो हमारे कंसेप्ट के हिसाब से मल्टीप्लाई करो कितना आता है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और वन थर्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री और वन फोर, मतलब ग्रॉस सोन एरिया कितना होना चाहिए था? 435 मिलियन हेक्टेयर। लेकिन क्या 435 मिलियन हेक्टेयर है हमारा ग्रॉस सोन एरिया? आंकड़े देख के बताइए, क्या हमारा ग्रॉस सोन एरिया 400 पैंतीस मिलियन हेक्टेयर है? नहीं है। और इसका मतलब है that majority of land, Bharat का अधिकतम क्षेत्र, मेजॉरिटी ऑफ लैंड, भारत का अधिकतम क्षेत्र ओनली ग्रोज वन क्रॉप, केवल एक ही फसल करता है। ओनली ग्रोज वन क्रॉप, वह केवल एक ही फसल करता है। क्या ये बात समझ में आई? साल भर में वो एक ही फसल करता है। ये बात कितने लोगों को समझ में आ गई? अगर आपका gross sown area net sown area के बराबर है लगभग, इसका मतलब ये है ना कि आप अपनी जो फसल है वो साल में दो तीन बार कर ही नहीं रहे हो। अगर आपका 100 million hectare net sown area है, कुल बुवाई क्षेत्र है, और आपका ग्रॉस सोन एरिया भी 100 मिलियन हेक्टेयर है, मतलब आप साल में एक फसल कर रहे हो। मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि भारत का अधिकतम क्षेत्र साल में एक ही फसल कर पा रहा है बस, और इसीलिए आपको सिंचाई चाहिए, क्योंकि बिना सिंचाई के आप ग्रॉस सोन एरिया नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि पानी नहीं है तो आप साल में दो या तीन फसल कभी नहीं कर पाओगे, आपको पानी लगेगा ही लगेगा। So majority of land only grows one crop. As we cannot increase, चूंकि हम कुल बुवाई क्षेत्र नहीं बढ़ा सकते, as we can not increase net sown area, क्योंकि हम कुल बुवाई क्षेत्र नहीं बढ़ा सकते। अब क्या पाकिस्तान पे कब्जा करके हम अपना gross sown net sown area बढ़ाएंगे क्या? कि पाकिस्तान पे कब्जा कर लिया, बोलेंगे अब ये जमीन पे भी हम खेती करेंगे, ऐसा नहीं कर सकते ना हम, क्यों चूंकि हम कुल बुवाई क्षेत्र नहीं बढ़ा सकते, therefore IRRIGATION is required, IRRIGATION की आवश्यकता है, IRRIGATION is required to increase gross sown area. मैं फिर से आपको ये पूरा पेज समझा दे रहा हूं। हमने आपसे कहा कि नेट सोन एरिया मतलब होता है आपकी कुल ज़मीन कितनी है। अगर आप उस ज़मीन में दो से तीन फसल कर लेते हो तो हम उसको उतना मल्टीप्लाई कर देते हैं। मान लो आपकी ज़मीन एक मिलियन हेक्टेयर है और उसमें आप साल में तीन फसल करते हो, तो हम बोलेंगे आपकी ज़मीन कितनी है, एक मिलियन हेक्टेयर, मतलब आपका नेट सोन एरिया, कुल बुवाई क्षेत्र कितना है, एक मिलियन हेक्टेयर। लेकिन बेटा तुम साल में तीन फसल कर रहे हो, इसका मतलब तुम तीन गुना फायदा ले रहे हो, तो तुम्हारा ग्रॉस सोन एरिया जो होगा वो तीन मिलियन हेक्टेयर होगा।
लेकिन भारत में जो कंडीशन है वो क्या है कि भारत में नेट सोन एरिया 145 मिलियन हेक्टेयर है, लेकिन ग्रॉस सोन एरिया मात्र 200 मिलियन हेक्टेयर है। इससे पता चलता है कि भारत का अधिकतम किसान साल में केवल एक ही फसल कर पाता है। कुछ किसान हैं जो साल में दो से तीन फसल करते हैं। लेकिन भारत की एक लिमिटेशन है, किसी भी देश की एक समस्या होती है कि वो अपना कुल बुवाई क्षेत्र नहीं बढ़ा सकता, वो अपनी ज़मीन को एक्सपेंड नहीं कर सकता, क्योंकि जो ज़मीन खेती की है वो उतनी ही रहेगी और कम हो सकती है, बढ़ने के चांसेस बहुत कम होते हैं। ऐसी स्थिति में अगर आपको अपना प्रोडक्शन बढ़ाना है तो आपको ग्रॉस सोन एरिया या सकल बुवाई क्षेत्र बढ़ाना पड़ेगा। आप ये चीज़ के लिए प्रयास करें कि साल में दो से तीन फसल हर ज़मीन से लाई जा सके और इसके लिए आपको सिंचाई की आवश्यकता पड़ेगी। क्या नीड फॉर IRRIGATION समझ में आया? जल्दी बताएँ बेटा, थम्स अप दें जल्दी। आप जितनी जल्दी रिस्पॉन्स देंगे उतना जल्दी कोर्स खत्म हो पाएगा। ठीक है, अब इस पे आएंगे हम सोर्सेज ऑफ IRRIGATION पे। एक और पॉइंट है हमारे नीड पे, ज़रूरत पे एक और पॉइंट है। India has unequal distribution of rainfall. Bharat में गैर समानता रूप से या गैर सामान्य रूप से वर्षण होता है। India has unequal distribution of rainfall. अब ये पॉइंट अपन पहले ही पढ़ चुके हैं, मुझे नहीं लगता मुझे इस पॉइंट को समझाने की भी ज़रूरत है। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल मतलब कुछ इलाकों में बारिश बहुत होती है और कुछ इलाके एकदम सूखे हैं। ये हमको पहले से पता है कि भारत में सभी क्षेत्रों में समान बारिश नहीं होती है, कुछ क्षेत्रों में बारिश बहुत ज़्यादा होती है, कुछ क्षेत्रों में बारिश बहुत कम होती है। इसका मतलब है कि इसलिए भी हमको सिंचाई की ज़रूरत है, इसके लिए भी हमको सिंचाई की ज़रूरत है। बाकी कुछ पॉइंट घिसे पिटे, to increase agriculture production, to increase agriculture production, कृषि की उत्पादकता बढ़ाने के लिए, to allow crop diversification, फसल का विविधीकरण बढ़ाने के लिए। इस पॉइंट को समझते हैं डाइवर्सिफिकेशन वाले को। मान लीजिए आपके पास साल में एक ही बार पानी आता है, तो आपको बोला जाएगा आप क्या उगाओगे, तो आप सबसे पहले बोलोगे या तो मैं गेहूं उगाऊंगा या चावल उगाऊंगा। लेकिन अगर आपको बोला जाए तुम्हारे पास साल में तीन बार पानी आएगा, तो तुम बोलोगे साल में एक बार गेहूं चावल में से कोई एक उगा लूंगा, फिर दूसरी बार जब पानी आएगा तो दाल उगा लूंगा, तीसरी बार जब पानी आएगा तो मैं उस समय क्यूकुम्बर उगा लूंगा, खीरा उगा लूंगा। आप मुझे बताइए क्या आपने वैरायटी बढ़ा ली? क्या आपने, अगर आपको IRRIGATION तीन बार मिलेगा तो आप अपनी फसल की वैरायटी बढ़ाओगे कि नहीं बढ़ाओगे? और इसीलिए हम कहते हैं कि फसल का विविधीकरण, डाइवर्सिफिकेशन या क्रॉप में वैरायटी आपको IRRIGATION से मिलती है। ठीक है, इस पे आएंगे अभी। कुछ डेटा जो इंपॉर्टेंट है। More than 50% of Indian agricultural land, 50% से अधिक भारत का कृषि क्षेत्र, more than 50% of Indian agricultural land, Indian agricultural land is rain fed. 50% से अधिक भारत का कृषि क्षेत्र बारिश पे निर्भर है। वो मुझे एक की लाइन बता सकते हो आप क्या, जो मैंने आपको ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत में बताई थी? एक बहुत ही चमत्कारी लाइन थी जो आपको नंबर बढ़वा देती है। बताएं मुझे वो लाइन क्या है? किसी को याद नहीं है वो लाइन? याद है किसी को वो लाइन? अरे कैसे भुलक्कड़ बच्चे हैं ये। वो लाइन मैंने आपको बताई थी ना। अरे नहीं बेटा अनीश, स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स की लाइन IRRIGATION में क्यों फिट होगी? मैंने आपको ये जब ये लाइन लिखवा रहा हूँ कि भारत में 50% से अधिक जो कृषि का क्षेत्र है वो बारिश पर निर्भर करता है, तो मैंने यहाँ पे आपको एक लाइन बताई थी that Indian agriculture is a gamble.
Is a gamble played on monsoon. यह एक जुआ है जो मॉनसून पे खेला जाता है। याद आई लाइन? यह एक ऐसा जुआ है जो मॉनसून पे खेला जाता है, क्योंकि जुआ ही है। मॉनसून अगर नहीं हुआ तो बारिश निपट जाएगा, आपका खेत निपट जाएगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे। कुछ डेटा जान लेते हैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है। ये तो पहला हो गया कि 50% से ज़्यादा जो इंडियन एग्रीकल्चरल लैंड है वो रेनफेड एरिया है, वो आज भी बारिश पे निर्भर करता है। Second point, India has 18% of world population. Bharat में विश्व की 18% आबादी रहती है। 18% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, भारत में विश्व की 18% आबादी रहती है, but has only 4% of world water resources. Bharat में विश्व की 18% आबादी रहती है, लेकिन विश्व के केवल 4% जल संसाधन भारत के पास है। 4% ऑफ वर्ल्ड वाटर रिसोर्सेज, मतलब आबादी तो 18% है, लेकिन उस आबादी को पूर्ति करने के लिए जो पानी चाहिए वो केवल और केवल 4% है। Out of this 4%, out of this 4%, ये 4% पानी का दो तिहाई भाग, out of this 4% two third is used for agriculture. Two third is used for agriculture. चलो मैं, मुझे लगता है आपको कुछ बच्चों की मैथ्स यहाँ पे थोड़ी सी वीक है, तो मैं इसको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। देखिए, जैसे हमने मान लिया कि विश्व में कुल 100 लीटर पानी है, वर्ल्ड में टोटल 100 लीटर पानी है, तो भारत में 100 लीटर का केवल 4 लीटर पानी मिलता है, मतलब बाकी 96 लीटर पानी दुनिया में कहीं और है, भारत में केवल 4 लीटर पानी है। अब इस 4 लीटर पानी के 3 भाग कर दो आप, इस 4 लीटर के 3 भाग कर दो। अगर इस 4 लीटर के हम 3 भाग करेंगे तो यही कुछ अराउंड Thirteen point three, sorry one point three litre पानी, वन पॉइंट थ्री लीटर पानी और वन पॉइंट थ्री लीटर पानी, ऐसा होगा। इस चार लीटर के तीन भाग कर दो आप। हम आपसे कह रहे हैं कि इसमें से ये दो भाग मतलब टू पॉइंट सिक्स लीटर पानी केवल और केवल एग्रीकल्चर में यूज़ हो जाता है। ये UPSC 2023 का क्वेश्चन है। ये सेम क्वेश्चन UPSC 2023 में आया था। देखना चाहते हो क्या वो क्वेश्चन? क्या वो क्वेश्चन देखना चाहते हो कि बाद में देखेंगे? अभी देखना है क्वेश्चन कि बाद में? मेरी आवाज़ आवाज़ नहीं पहुंच रही है क्या आप लोग तक? अभी देखना है, चलो ठीक है, फिर मुझे एक मिनट का समय दो, तब तक इसको नोट आउट डाउन करो आप लोग, एक बार रीड आउट करो। चलो जिन बच्चों ने कल की क्लास अटेंड करी है ना, वो ये वाला क्वेश्चन भी करेंगे। जिन बच्चों ने कल की क्लास अटेंड करी है वो ये वाला क्वेश्चन भी अटेंड करेंगे, वो अटेम्प्ट करेंगे।
और मेरी क्लास के गोल्डन रूल्स आपको याद रखने हैं। हाँ स्क्रीन आएगी बेटा अनीश, क्वेश्चन मैं सेट तो कर दूं पहले, नहीं तो पूरा प्रोसेस आप लोग को दिखेगा, फिर वो अच्छा नहीं लगता रिकॉर्डेड वीडियो में कि पूरा प्रोसेस आता है, किस प्रोसेस से हम कर रहे हैं। ये सब UPSC 2023 के क्वेश्चन है जो आपके सामने अभी आएंगे। बस जो क्वेश्चन चाहिए वही नहीं मिल रहा है, बाकी सारे क्वेश्चन मिल गए। हम्म।
ये क्वेश्चन देखिए, सेट ए का सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है। बस एक सेक-, एक सेकेंड रुकिए, बस स्क्रीनशॉट ऐड कर लूँ मैं। जो आपके पास अभी का नॉलेज है आप उससे इस क्वेश्चन को कर लोगे, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, और नहीं कर पाओगे तो कुछ सीख तो लोगे कम से कम। चलिए मुझे बताना स्क्रीन आ रही है कि नहीं, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन देखिए, UPSC 2023 का सेट ए का 16वां क्वेश्चन है। क्या आंसर होगा? मेरी वही गोल्डन ट्रिक अप्लाई कीजिए जो मैंने कल आपको बताई थी। बहुत बढ़िया सुहानी, अनीश, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, गुड, वेरी गुड। कल ही आपको बता दिया गया था कि जब भी UPSC इस शब्द का प्रयोग करे, सम या कुछ, ये 99% टाइम सही जवाब होगा। यार वो कह रहा है some mushrooms have medicinal properties, दुनिया में कुछ मशरूम में मेडिसिन की प्रॉपर्टीज होती होगी, होती होगी भाई, हमने कौन से दुनिया के सारे मशरूम चेक करके बैठे हैं। Some mushrooms have psychoactive properties, कुछ मशरूम खाने से लोग पगला जाते हैं, मन को प्रभावित कर देते हैं। अगर आपने ऑगी एंड द कॉकरोचेस देखा होगा तो आपको पता होगा वो मशरूम खाते हैं उनको नशा हो जाता है। और सम बोल रहा है, सम तो गोल्डन रूल में है, जहां भी सम आएगा वहां हो ही सकता है। कुछ मशरूम इंसेक्टिसाइड, कीटनाशक के गुणों वाले, सम में तो होगा भाई। सम मशरूम्स हैव बायोल्यूमिनेसेंट, कुछ मशरूम चमकते हैं, बिल्कुल। ऑल फोर। ये 2023 के क्वेश्चन बता रहा हूं मैं। इस क्वेश्चन को देखिए, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन्वायरमेंट में बॉइलिंग पॉइंट से नीचे के तापमान में भी पैदा होते हैं, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म बर्फीले तूफानों में भी पैदा होते हैं, कुछ एसिड में भी रह लेते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे सुहानी। आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही अंशिका, ऑल थ्री, सभी तीन। मतलब आप देख रहे हो आपने अभी इन्वायरमेंट का कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपने मशरूम के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, लेकिन इस टाइप के सवाल, ये 2023 का पेपर है, आप अच्छे से नंबर ला सकते हो। ठीक है, कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको पढ़ी नहीं भी होती हैं तो ट्रिक्स या प्रैक्टिस से पता चल जाता है कि अच्छा ये इसमें इस तरीके से अप्लाई होती हैं चीज़ें। ये क्वेश्चन देखिए, इसी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था आपसे। According to United Nation World Water Development Report, संयुक्त राष्ट्र की विश्व जल विकास रिपोर्ट 2022 के अनुसार India extract more than a quarter of world's ground water withdrawal each year. Bharat प्रतिवर्ष विश्व के भौम जल के एक चौथाई से अधिक जल का निष्कर्षण करता है। इतना जल निकाल रहा है, इतना जल निकाल रहा है वो। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि भारत को अपने राज्य क्षेत्र में रहने वाली विश्व की लगभग 18% जनसंख्या के पेयजल और स्वच्छता आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, ये ये स्टेटमेंट देखिए, पेयजल और स्वच्छता आवश्यकता सेटिस्फाई करना है उसको, ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन की नीड्स को of almost 18% world population. ये जितना पानी निकाल रहा है, India needs to extract more than a quarter of world's ground water. ये जो भूमि से जल निकाल रहा है उसका काम है कि उसको ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन, मतलब नहाने धोने के लिए और पानी पीने के लिए पानी चाहिए। क्या ये स्टेटमेंट सही है? बेटा नहीं, उसको पानी चाहिए एग्रीकल्चर के लिए, और अगर एग्रीकल्चर के लिए पानी चाहिए इसका मतलब स्टेटमेंट टू गलत है, और अगर दूसरा स्टेटमेंट गलत है तो both statement one and two are correct, ये हो नहीं सकता। Both statement one and two are correct, ये हो नहीं सकता। Statement one is incorrect and statement two is correct, ये भी नहीं हो सकता। बचा ही क्या, ऑप्शन नंबर सी। आप देखो छह नंबर तो यहीं से पक्के हो गए आज ही बस की क्लास से। ठीक है, तो I think अपना ये हो गया था, डेटा हमने देख लिया था कि दो तिहाई जो जल का यूज है वो इसमें होता है। ठीक है, अब आ जाते हैं टाइप्स ऑफ IRRIGATION में, सो, सिंचाई के प्रकारों पे आ जाते हैं। सो, देखो सोर्सेज ऑफ IRRIGATION बाद में देखेंगे, पहले टाइप्स ऑफ IRRIGATION देखते हैं। सोर्सेज पे तो आएंगे, टाइप्स को हमको ज़्यादा लिखना नहीं है, बस थोड़ा सा जान लेंगे। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना भी देखनी है हमको।
आइए, सबसे पहला है बाढ़ सिंचाई, फ्लड IRRIGATION। फ्लड IRRIGATION, बाढ़ सिंचाई तंत्र। क्या है ये मतलब फ्लड IRRIGATION, बाढ़ सिंचाई तंत्र? आप इस फोटो को देखिए, अच्छा कुछ नहीं है, बस खेत में ऐसे पानी छोड़ दिया है जैसे इनके बाप का पानी हो और एकदम खेत को लबालब भर दिया है, ऐसा पानी भर दिया है बस। वो ये नहीं सोच रहे कि आने वाली पीढ़ी बिना इस पानी के कैसे अपना जीवन चलाएगी। That means बिल्कुल सुहानी पंजाब में होता है, अच्छी तैयारी चल रही है सुहानी आपकी। कंसेप्ट्स तुरंत रिवाइज हो जाते हैं, तुरंत वो कंसेप्ट्स इंटरकनेक्ट होके आपके दिमाग में आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है ये। तो फ्लड IRRIGATION, फ्लड IRRIGATION का मतलब है बाढ़ सिंचाई तंत्र। It is flooding the field, flooding the field with water, flooding the field with water. अब एक बात समझिए यहाँ पे, एक छोटी सी बात समझिए। अब यहाँ पे जब हम कह रहे हैं flooding the field with water, जल से खेती के क्षेत्र को लबालब भर दिया जाता है। हम आपसे कह रहे हैं चावल को उगाने के लिए 30 लीटर पानी लग रहा है और आप यूज कर रहे हो 100 लीटर पानी। कितने लीटर पानी वेस्ट हो रहा है? कितने लीटर पानी वेस्ट हो रहा है? जरूरत है 30 लीटर पानी की, आप लगा रहे हो 100 लीटर पानी। हम कहेंगे कि 70 लीटर पानी तो आपने बहा दिया। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। इसका मतलब इसकी जो वाटर यूज एफिशिएंसी है, खैर ये तो मैंने सिर्फ एग्जांपल दिया था आपको, इसकी जो वाटर यूज एफिशिएंसी है, वाटर यूज एफिशिएंसी जिसको हिंदी में जल दक्षता कहते हैं, कल मैंने पढ़ाया था क्या होता है ये, ये लेस देन 15% है। मतलब इसका मतलब है कि पूरी खेती में केवल 15% पानी से कम इस्तेमाल होता है and 85% water is wasted. 85% पानी वेस्ट हो जाता है। 85% water is wasted. Flood irrigation कहाँ पे ज़्यादा होता है? नदियों के किनारे, near rivers, Punjab Haryana area, specially Punjab and Rajasthan. लेकिन बाकी पूरे इंडिया में ये चलता है, ऐसा नहीं है कि किसी एक ही एरिया में चलता है, पूरे इंडिया में इसका बोलबाला है। I think flood irrigation समझ में आ गया होगा। फ्लड IRRIGATION से एक परसेंट ऊपर थोड़ा सा बेहतर जो सेकेंड टाइप का IRRIGATION है फ्लड IRRIGATION से, वो है फरो IRRIGATION. फरो IRRIGATION जिसको हिंदी में नलिका सिंचाई तंत्र कहते हैं, नलिका। देखो इन लोगों ने क्या किया है, आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होगे। ये इन्होंने ज़मीन के ऐसे बड़े-बड़े छोटे-छोटे मतलब ऐसे पहाड़ बना दिए हैं मिट्टी के। आप इस फोटो को देखिए तो आपको पता चलेगा कि यहाँ बाजू से पानी आता है, इस जगह से पानी आता है। ये इन लोगों ने ऐसे मिट्टी के टीले बना के रखे हैं और टीली में, इन मिट्टी के टीलों में ये खेती करते हैं। ये जो मिट्टी के टीले बना के रखे हैं, इन मिट्टी के टीलों पे ये खेती करते हैं और इसी के बीच से, इन्हीं के बीच से यहाँ से पानी निकलता है। ये देखो ऐसे, तो एकदम बाढ़ नहीं आती है तो एफिशिएंसी थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो उसमें क्या करते हैं इन लोग, फरो सिंचाई तंत्र, नलिका सिंचाई तंत्र में फील्ड is converted into, भूमि क्षेत्र को कटक एवं नलिका में बदल दिया जाता है। Field is converted into ridge and furrow. आप चाहो तो वो डायग्राम बना सकते हो, रिज एंड फरो डायग्राम ऐसा बनेगा, देखो कुछ इस तरीके से। ये वाला इलाका रिज है, ये नाली वाला इलाका फरो है। Field is converted into ridge and furrow.
Water flows through furrow, water flows through furrow, water या जल नलिका से प्रवाह करते हुए प्रोवाइड IRRIGATION. ये बेहतर है कि और बुरा है, बताएँ। अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, ये बेहतर है कि और बुरा है? So it is better than, better than flood IRRIGATION. बाढ़ सिंचाई से तो बेहतर ही है, कम से कम उतना पानी तो नहीं लग रहा है। एफिशिएंसी, दक्षता कितनी है? थर्टी परसेंट। इसका मतलब है कि अगर सौ लीटर पानी डालोगे तो तीस लीटर पानी खेती में इस्तेमाल होगा और सत्तर परसेंट वेस्ट होगा। बात समझ में आ रही है? बताएँ जल्दी से। ठीक है, चलिए। ये तो मुझे नहीं लगता कि मुझे बताने की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम अभी सोर्सेज में भी पढ़ेंगे इसको अलग से। ये ड्रिप IRRIGATION है, ड्रिप सिंचाई तंत्र है, ये ड्रिप IRRIGATION है। शायद आप लोगों ने किसी ना किसी खेत में देखा होगा। ड्रिप IRRIGATION में असल में किसी भी खेत में ऐसी एक पाइपलाइन लगाई जाती है और इस पाइपलाइन में ये शावर जैसा, ऐसे शावर लगा दिए जाते हैं छोटे-छोटे। सॉरी ड्रिप बोल रहा हूँ मैं, sprinkler, sprinkler, I am really sorry, मैंने शायद यहाँ भी ड्रिप लिख दिया है। ड्रिप नहीं है बेटा, ये स्प्रिंकलर है, बौछार सिंचाई तंत्र है। This is not spring, drip, it is sprinkler, फव्वारा वाला। अब इसमें जब इस सटक में पानी जाता है तो ये पानी जो जो ऊपर आपने चिड़िया लगा के रखी है, इसको गांव, गांव देहात में चिड़िया कहते हैं, ये ऐसी दिखती है क्योंकि किसी का अगर खेत वगैरह होगा तो उसको पता होगा, ऐसी स्प्रिंग लगाई रहती है ऊपर और बाजू में ये ऐसा लगा रहता है, ये चिड़िया घूमती है। कभी अगर खेत जाना हो कभी तो देखना ये चिड़िया ऐसे घूमती है और इस चिड़िया के घूमने से ऐसे बारिश जैसा पानी निकलता है इस तरीके से।
इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम सोर्सेस पढ़ेंगे, अभी बस थोड़ी देर में ही पढ़ेंगे। बिल्कुल सुमित, हो गई, ये आज के समय में सभी के पास है, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। तो स्प्रिंकलर कहते हैं इसको, फव्वारा सिंचाई तंत्र, इसको स्प्रिंकलर कहा जाता है। स्प्रिंकलर के बाद ये जो है इसको कहा जाता है ड्रिप IRRIGATION. ड्रिप का मतलब होता है बूंद, इसको कहा जाता है ड्रिप IRRIGATION. ड्रिप IRRIGATION में क्या होता है कि किसी एक खेत में, मान लीजिए ये एक खेत है, इसमें बहुत सारी पाइपलाइन बिछा दी जाती है, इस तरीके से बहुत सारी पाइपलाइन बिछा दी जाती है। इस पाइपलाइन में छोटे-छोटे छेद होते हैं, इस पाइपलाइन में छोटे-छोटे छेद होते हैं और इन छेदों से बूंद-बूंद पानी रिसता है और ये सीधे रूट्स को मिलता है, डायरेक्टली टू रूट्स। इसको भी हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे, डायरेक्टली टू रूट्स, इसको ड्रिप IRRIGATION कहते हैं। और एक सिंचाई तंत्र ऐसा है जिसका शायद आपने कभी देखो, ये ड्रिप है, देख पा रहे हो फोटो, स्क्रीन पे आ रही होगी फोटो, ये ड्रिप IRRIGATION है। उज्जैन जाओगे ना, उज्जैन, तो उज्जैन में दीवारों पे ऐसा IRRIGATION लगा हुआ है, ड्रिप IRRIGATION वाला। ये वाला सिंचाई तंत्र शायद आपने कभी ना देखा हो। पहली बात तो ये इंडिया में नहीं दिखता है। बिल्कुल ड्रिप हमने इजराइल से सीखा है। वैसे हमारे यहाँ कुहू बहुत पहले से बैम्बू ड्रिप IRRIGATION मेघालय में शुरू हो चुका था, लेकिन इजराइल एक ऐसा देश है जहाँ केवल 25 सेंटीमीटर बारिश होती है, लेकिन फिर भी वो कभी भी वाटर स्कैरिटी से ग्रसित नहीं रहा, मतलब कभी भी उसके यहाँ वाटर की दिक्कत नहीं आई, क्योंकि वो ड्रिप IRRIGATION में बहुत सक्सेसफुल लोग हैं और इसीलिए हमने उनसे ड्रिप IRRIGATION सीखने के लिए एक एग्रीमेंट किया हुआ है। ये जो IRRIGATION सिस्टम आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, इसको कहा जाता है सेंट्रल, केंद्रीय Pivot irrigation, central pivot irrigation, ये यूएसए और रशिया में प्रसिद्ध है। क्या है ये सिंचाई तंत्र? इसको इस तरीके से समझिए कि खेत में एक सेंटर में एक बड़ा सा ढांचा बनाया जाता है। बहुत कॉस्टली है ये, इसलिए इंडिया में नहीं देखने को मिलता है। और ये ढांचा पूरे खेत में ऐसा घूमता है, पूरे खेत में, और नेचुरल रेनफॉल जैसे करता है, जैसे प्राकृतिक वर्षा हो। ये नेचुरल रेनफॉल जैसी बारिश करता है, जैसे प्राकृतिक वर्षा कर रहा हो, और इसीलिए ये प्रसिद्ध है। साथ ही साथ आप इसमें इंसेक्टिसाइड या कीटनाशक को इसी पानी में मिला के डाल सकते हो। ये भारत में नहीं है और पूछेगा भी नहीं, लेकिन थोड़ा पता होना चाहिए दोस्तों में हवाबाजी करने के लिए कि तुमने केवल इतना ही देखा है। पहली तो बात, दोस्तों में हवाबाजी करने के लिए दोस्त भी ऐसे होने चाहिए जो पढ़ाई लिखाई की बातें करें। तो क्या सभी पांचों प्रकार के IRRIGATION समझ में आए? हमने पांच प्रकार के IRRIGATION देखे। हमने देखा सबसे पहले फ्लड IRRIGATION, उसके बाद हमने देखा फरो वाला, नलिका वाला, उसके बाद हमने ड्रिप देखा जिसको अभी हम डिटेल में देखेंगे, हमने स्प्रिंकलर देखा जिसको हम अभी फिर डिटेल में देखेंगे, और उसके बाद हमने देखा सेंट्रल पाइवट IRRIGATION सीपीआई। ठीक है, चलो यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते, बस थोड़ा सा ये समझ लो, फॉर्मेलिटी के लिए पढ़ाया है। क्वेश्चन जहाँ से आते हैं वो अब पढ़ने जा रहे हैं अपन। सोर्सेज ऑफ IRRIGATION, सिंचाई के स्रोत, हेडिंग डाल लेंगे, सोर्सेज ऑफ IRRIGATION, सिंचाई के स्रोत। Different sources of irrigation are used depending upon topography, soil, rainfall, availability of surface or groundwater, nature of rivers, and requirement of crops. बहुत सिंपल बात कही गई है कि आप किस प्रकार का और कौन सा सिंचाई का तरीका अपनाओगे, ये डिपेंड करता है कि आप जिस जगह में रहते हो उस जगह की ज़मीन कैसे है, वहाँ की भू आकृति क्या है, टोपोग्राफी क्या है। अगर वो पहाड़ों में है तो आपको अलग प्रकार का इरिगेशन लाना पड़ेगा, अगर वो चीज़ मैदानों में है तो अलग प्रकार का इरिगेशन लाना पड़ेगा। That means आपकी टोपोग्राफी डिसाइड करती है कि आपका इरिगेशन कैसा होगा। आपको किस मिट्टी के लिए इरिगेशन चाहिए, क्या आपको लेटराइट सॉइल के लिए इरिगेशन चाहिए, क्या आपको ब्लैक सॉइल के लिए इरिगेशन चाहिए, किस मिट्टी के लिए सिंचाई चाहिए, उस पर निर्भर करेगा आप कौन सी सिंचाई के साथ आगे बढ़ोगे। आपके इलाके में बारिश कितनी होती है, रेनफॉल कितनी होती है, नदियों में और सतह पर, सरफेस पे और ग्राउंड वाटर में कितना पानी है, नदियों का स्वभाव कैसा है, क्या नदियां साल भर बहती हैं, पेरिनियल नदियां हैं, पेरिनियल लिखवाया होगा मैंने आपको कि हिमालय की नदियां पेरिनियल होती हैं, सदाबहार होती हैं। याद है आपको कि हिमालय की नदियों को सब तरफ से पानी मिलता है, इसलिए वो सदाबहार नदियां हैं, लेकिन साउथ की नदियां नॉन पेरिनियल होती हैं। नर्मदा का बताया था, कभी घूमने जाना तो पत्थर निकल आए हैं बिल्कुल बीचों बीच, क्योंकि पानी बिल्कुल नहीं है नर्मदा में। और फसल को कितनी ज़रूरत है। तो अगर एमपीपीएससी कभी भूले भटके पूछ लेता है, क्योंकि वो आपसे ये सवाल पूछ ले, क्वेश्चन बना के लिख लो इसको पांच पॉइंट को। What are the factors, वह कौन से कारक हैं, what are the factors on which, what are the factors on which irrigation of an area depends. वह कौन से कारक हैं जिस पे किसी क्षेत्र का सिंचाई निर्भर करती है, IRRIGATION of an area depends. और अगर ये पांच नंबर में पूछ लेता है तो आपको सीधे सीधे एक दो तीन चार पाँच और छः पॉइंट चिपका के आ जाने हैं। नोट डाउन कर लें जल्दी से। टोपोग्राफी, क्षेत्र की भू आकृति, टोपोग्राफी क्षेत्र की भू आकृति। Number two soils, number three rainfall वर्षण। एक सेकंड रुकिए।
उसके बाद सतही एवं भूमिगत जल की उपलब्धता, नदियों का स्वभाव और फसल की आवश्यकता। नोट डाउन हो जाए तो जल्दी से थम्स अप दे मुझे, थोड़ा जल्दी जल्दी लिखें। बढ़िया। अब अलग-अलग प्रकार के सोर्सेज हैं हमारे यहाँ इरिगेशन के। पुराने ज़माने में कुएँ इस्तेमाल होते थे, कुएँ जिनको हम वेल्स कहते हैं। अगर आपने बहुत अच्छे से इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा है तो आपको पता होगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में लगभग 400 कुएँ मिले हैं, 400 वेल्स मिले हैं। अगर आपने एनसीईआरटी रीड करी होगी तो आपको पता होगा कि कुएँ बहुत पुराने समय से चले आ रहे हैं। कुएँ का ही, वेल्स का ही एडवांस वर्जन है ट्यूबवेल्स। जैसे आईफोन 13 का एडवांस वर्जन 15 और 14 है, वैसे ही कुओं का एडवांस वर्जन ट्यूबवेल्स है। थोड़ा समझते हैं। जैसे ज़मीन पे गड्ढा खोद दो तो ये कुआँ हो जाता है, ये वेल हो जाता है। इसी ज़मीन पे गड्ढा खोद के आप एक ट्यूब डाल दो, ट्यूब मतलब पाइप डाल दो, और इधर पे एक नीचे तरफ एक पंप लगा दो, और फिर यहाँ से बटन चालू करो तो इससे पानी ऊपर आएगा और आपको पानी देगा। इसको कहा जाता है ट्यूबवेल। हिंदी में कहते हैं नलकूप, हिंदी में कहते हैं नलकूप। I think आपको इतना तो समझ में आ गया होगा ट्यूबवेल और वेल में क्या अंतर है, इतना तो आपको शायद समझ में आ गया होगा। इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद से, आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन, लार्जेस्ट IRRIGATION मेथड जो सबसे ज़्यादा पसंद है लोगों को वो यही है। लार्जेस्ट IRRIGATION मेथड जो है वो यही है। क्यों ऐसा है भाई? सबसे पहली बात तो बाकी सभी मेथड से चीप है, ये सस्ता है। अभी मैं लिखवाऊंगा आपको, नोट्स दूंगा पूरे इसके, लेकिन आप बात समझिए कि अगर आपको एक नहर बनानी है तो आपको कम से कम सौ डेढ़ सौ करोड़ रुपए चाहिए। अगर आपको ड्रिप IRRIGATION लगवाना है तो आपको लगभग चार से पाँच लाख रुपए चाहिए। स्प्रिंकलर के सिस्टम को चलाने के लिए भी आपको नलकूप की ज़रूरत है या ट्यूबवेल की ज़रूरत है। लेकिन अगर आपको ये काम करवाना है तो दो लाख रुपए में आपका एक बोरिंग हो जाती है, दो लाख रुपए में बोरिंग हो जाती है। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरा, जिस जिसके घर में बोरिंग होगी या मोटर होगी, आपको पता होगा ये इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है, ये इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ IRRIGATION है। जब ज़रूरत पड़ी तब बटन दबाया, तब पानी आना शुरू हो गया। जब ज़रूरत पड़ी तब बटन दबाया और तब पानी आना शुरू हो गया। ये किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। एनी टाइम यूजेज, कोई पाबंदी नहीं है। रात को तीन बजे भी खेत में पानी देना है तो आपकी बोरिंग आपको अलाउ करती है कि तीन बजे भी मैं इसको पानी दे सकता हूँ। इतने तीन पॉइंट समझ में आए? बाकी जो आगे के पॉइंट है वो मैं आपको जब नोट्स दूंगा तब बताऊंगा। तो क्योंकि इसके फायदे इतने हैं तो लोगों ने सबसे पहले इसी को अपनाना बेहतर समझा कि भाई ये बहुत बढ़िया IRRIGATION है, इसमें सब अपना फायदा रहेगा, आपको एक कर लेना चाहिए। लेकिन इसके लिए एक सबसे इम्पोर्टेंट ज़रूरत है कि ये वहीं पे होगा जहाँ पे ज़मीन के नीचे पानी होगा। ये वहीं पे अवेलेबल हो सकता है जहाँ ज़मीन के नीचे पानी होगा, जहाँ ग्राउंड वाटर होगा। अगर ज़मीन के नीचे पानी ही नहीं है तो फिर क्या खाक तुम बोरिंग खुदवाओगे? तुमको ज़मीन के नीचे पानी की तो अटमोस्ट आवश्यकता ही है, लगेगा ही लगेगा ज़मीन के नीचे पानी। अब अगर सामान्य तौर पे GEOGRAPHY आपने पढ़ी है तो आपको पता होगा कि जो मैदानी इलाके होते हैं, ऐसे इलाके होते हैं जहाँ से रिवर्स फ्लो करती हैं। रिवर्स जिस इला-, इलाकों में फ्लो करती हैं वहाँ पे ये एक एलुवियल प्लेन बनते हैं, बाढ़ के मैदान बनते हैं, जलोढ़ मैदान बनते हैं। एलुवियल सॉइल या जलोढ़ मिट्टी जो होती है इसके मैदान बनते हैं।
जैसे गंगा के मैदान है, ब्रह्मपुत्र के मैदान है, एलुवियल प्लेन्स बनते हैं। अब ये जो मिट्टी रहती है, ये मिट्टी कैसी रहती है? एकदम भुरभुरी और अच्छे से पानी को सोख लेती है ये मिट्टी। कभी आप देखना, आपके गमलों में आप पानी डालो, पाँच मिनट बाद वो पानी गमले में नीचे चला जाता है, मिट्टी गीली हो जाती है और पानी अच्छे से जड़ों तक पहुँचता है। मतलब जिस इलाके में ये मिट्टी पाई जाती होगी वहाँ बहुत अच्छे से पानी जमीन के नीचे जाता होगा, और इसीलिए यूपी में, राजस्थान में, पंजाब में, इन सभी इलाकों में ट्यूबवेल IRRIGATION का डोमिनेंस है, ट्यूबवेल IRRIGATION का प्रभुत्व देखा जाता है। क्या इतनी बात क्लियर हुई? कोई आपसे कह दे कि साउथ इंडिया में, महाराष्ट्र में ट्यूबवेल IRRIGATION का डोमिनेंस है, आप अपना जूता मार के आ जाना उसको, उसको कहना बेटा साउथ की जो ज़मीन है ना वो लावा से बनी हुई है, वो डेक्कन प्लेट्यू की ज़मीन है। इस डेक्कन प्लेट्यू की ज़मीन के नीचे पानी कहाँ से जा रहा है? ये कैसे तुम कह रहे हो कि यहाँ पे खुदाई करके बोरिंग करी जा रही है? ऊपर से ये जो लावा है, लावा की परत 300 किलोमीटर मोटी परत है। क्या तुम 300 किलोमीटर गहरा गड्ढा खोद रहे हो पानी निकालने के लिए? तो क्या साउथ में ये ट्यूबवेल IRRIGATION ज्यादा होगा क्या? बताएँ मुझे, ट्यूबवेल IRRIGATION साउथ में ज्यादा होगा कि कम? नहीं होगा। बहुत अच्छे। लेकिन अब मैं आपसे एक स्टेटमेंट कह रहा हूं, some areas in South India, दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में, some areas in South India use tubewell IRRIGATION, ये सही है कि गलत? ये ट्रू है कि false? Some areas in South India. बहुत अच्छे सुहानी, बहुत बढ़िया संचिता, बहुत अच्छे। मैं बस यही थिंकिंग डेवलप करना चाह रहा था कि आप लोग ये समझ पाएं कि कहाँ पे ट्रू लगाना है और कहाँ पे फॉल्स। बहुत अच्छे।
ठीक है, तो ट्यूबवेल IRRIGATION जनरली कहाँ होता है? यूपी, बिहार, इन इलाकों में। आप देख सकते हो 46% एरिया हरे रंग का जो है वो ट्यूबवेल से आता है, नलकूप से आता है। तो पहला तरीका हो गया ट्यूबवेल्स का। देखिए कुएँ और ट्यूबवेल में क्या अंतर है। एक जो कुआँ होता है, वेल होता है, इज अ होल, वो एक गड्ढा है, डग इन द ग्राउंड, जिसको भूमि पे किया गया है, to obtain the subsoil water, भूमि के नीचे पा-, जा, पाए जाने वाले पानी को निकालने के लिए किया गया एक गड्ढा है। वहीं दूसरी ओर जब आप बात करते हो ट्यूबवेल की, it is a deeper well, ये ब-, गहरा गड्ढा है, from which water is lifted, जिससे पानी निकाला जाता है, with the help of a pumping set, एक पंप की मदद से पानी निकाला जाता है, ऑपरेटेड बाय इलेक्ट्रिक मोटर और डीजल इंजन। बिजली की सहायता से जब पानी निकाला जाता है तो उसे ट्यूबवेल कहा जाता है। इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये याद रहेगा। इतना भी याद नहीं रहेगा तो फिर क्या तैयारी कर रहे हो UPSC की। सबसे ज़्यादा मैंने बताया जहाँ गंगा के मैदान हैं वहाँ पे होगा तो यूपी। राजस्थान में क्यों होगा? ओल्ड सरस्वती के मैदान है, ओल्ड सरस्वती के, लूनी रिवर के, घग्गर नदी के, इसीलिए राजस्थान में भी है। Punjab, Sutlej river, Ravi river, Beas river. और मैदान कौन से हैं? हम पढ़ चुके हैं ये सब, रिवीजन किया होगा तो याद आ रहा होगा। मालवा के मैदान है पंजाब में। मध्य प्रदेश नदियों का मायका कहते हैं, हाउस ऑफ रिवर्स कहते हैं, नदियों का मायका कहते हैं, हाउस ऑफ रिवर्स कहते हैं। गुजरात, साबरमती रिवर और कच्छ के प्लेन्स, पूरा पानी नीचे चला जाता है। तो आप देख पा रहे होगे कि जो मेजर एरिया है जहाँ पे ट्यूबवेल का इस्तेमाल होता है, वैसे तो आपको सिर्फ यूपी याद रखना है और याद रखना है 46%। नोट्स अभी दूँगा मैं आपको, रिटर्न मटेरियल देखते चले, नोट्स मैं करवाऊँगा। क्या ये रिटर्न मटेरियल जो आपकी स्क्रीन पे लिखा है वो समझ में आया? क्या ट्यूबवेल IRRIGATION समझ में आ गया है? क्या ट्यूबवेल समझ में आ गया है?
वॉइस जा रही है? सब बच्चों के साथ वॉइस जा रही है क्या? ठीक है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ ट्यूबवेल का नुकसान तो बताओ। अभी हम करेंगे ट्यूबवेल के नुकसान भी करेंगे, थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूँ बस आप लोगों के साथ, नोट्स में लिखवाऊंगा तो आपको दोबारा रिवीजन हो जाएगा। ट्यूबवेल से जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ आपकी कॉलोनी में पचास घर हैं, क्या एक अकेले आपके घर की मोटर से पचास घरों को पानी जा सकता है क्या? क्या एक अकेले आपके घर की मोटर से पचास घरों को पानी जा सकता है क्या? आप बोलोगे नहीं। इसी प्रकार से एक ट्यूबवेल या एक बोरिंग से हद से हद एक या दो खेतों को पानी मिल पाता है। इसकी जगह यदि आप बड़ी नहर बना देते तो उस नहर से लगभग एक से दो गांव को पानी मिलता। जैसे इंदिरा गांधी नहर बनी, इंदिरा गांधी कैनाल मिली, वो पूरे पंजाब, पूरे आधे राजस्थान को पानी देती है, मतलब ज़्यादा एरिया में देती है। लेकिन ये जो नलकूप है या ट्यूबवेल है, ये बहुत ही स्मॉल एरिया को सिंचाई करता है, ग्राउंड वाटर को ख़त्म करता है, ग्राउंड वाटर टेबल को ख़त्म करता है, भूमिगत जल को नुकसान पहुंचाता है, भूमिगत जल को नुकसान पहुंचाता है। UPSC 2023 का वो क्वेश्चन याद कीजिए जो अभी आपने थोड़ी देर पहले किया है, उसमें यूनाइटेड नेशन की वाटर रिपोर्ट क्या कह रही है कि दुनिया का एक चौथाई पानी जो ज़मीन से निकाला जाता है वो भारत निकालता है। याद आया वो स्टेटमेंट? याद आया कैसे यूज करना है इन स्टेटमेंट्स को? ज्ञान जहां से मिलता है उठा लो। ये अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था ये क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र की विश्व जल विकास रिपोर्ट, वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022, भारत विश्व का एक चौथाई से अधिक जल जो ग्राउंड वाटर का है, भौम जल, ग्राउंड वाटर 25% से ज़्यादा ग्राउंड वाटर अपन निकाल लेते हैं। तो ग्राउंड वाटर डिप्लीट कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं। इससे वेस्टेज ऑफ वाटर बहुत होता है। लोग, क्योंकि ये जो तरीका है वो स्विच बटन टेक्निक है, एक बार बटन दबाओ और भूल जाओ। तो एक बार आपने बटन दबाया और भूल गए। इससे फ्लड IRRIGATION होता है। आप देखिए हमारे यहाँ खुद खेत में, जो हमारे गांव में खेत हैं, बोरिंग का बटन चलाते हैं और पूरे खेत को फ्लड की तरह लबालब भर देते हैं। फ्लड IRRIGATION, मोटा पाइप लगा हुआ है, पूरा खेत लबालब पानी भर जाता है। एफिशिएंसी क्या है? बहुत कम एफिशिएंसी है, दस परसेंट पंद्रह परसेंट से कम है, बताया था मैंने आपको।
और तटीय इलाकों में, तटीय क्षेत्रों में, तटीय क्षेत्रों में जब आप इसका इस्तेमाल करते हो तो खारा पानी भी कभी-कभी आ जाता है, खारा पानी भी कभी-कभी ज़मीन पे आ जाता है। बच्चों मुझे एक मिनट का समय दें, थोड़ी दिक्कत हो गई है क्योंकि हमारी माताजी चली गई हैं उपा-, उपास का सामान लेने और पिताजी आ गए हैं और घर का दरवाज़ा बाहर से बंद है। हेलो, आवाज़ आ रही है क्या मेरी? Sorry for the delay. अरे हुआ क्या, मेरी क्लास अभी तो आप लोग की क्लास चल रही थी तो मैं उठा नहीं, तो मम्मी ने बोला बाहर से लगा के चले जा रहे हैं, तो मैंने कहा ठीक है। तो वो बाहर से दरवाज़ा ताला लगा के चली गई और अब पापा आए हैं तो बाहर से ताला लगा हुआ है, चाबी मेरे पास है नहीं। घर की सामान्य समस्याएं हैं। चलिए इस नेगेटिव्स भी हमने देखे। आप इस एरिया में देखिए कहाँ पे ज़्यादा है ट्यूबवेल IRRIGATION, देख पा रहे हो कहाँ पे भरा हुआ है पूरा। मैप को रीड करने की कोशिश करो, देखो ये ट्यूबवेल IRRIGATION है भारत में।
आगे चलते हैं। ट्यूबवेल के बाद दूसरे प्रकार का जो IRRIGATION आता है वो है कैनाल IRRIGATION, कैनाल सिंचाई तंत्र। नहर बनाने के लिए आपको चाहिए प्लेन इलाका, जहां पे आप नहर को खोद सको, प्लेन इलाका चाहिए। साथ ही साथ आपको ढाल चाहिए, जेंटल स्लोप चाहिए। आपको एक तो प्लेन फ्लैट इलाका चाहिए जहां आप खुदाई कर सको। ये देखो नहर आपकी स्क्रीन पे दिख रही होगी आपको। साथ ही साथ आपको एक जेंटल स्लोप चाहिए, ढाल चाहिए। ऊपर से इस नहर को साल भर पानी मिल सके, इसीलिए आपको पेरिनियल नदी चाहिए, सदाबहार नदी की आवश्यकता है। आपको सदाबहार नदी चाहिए, पेरिनियल रिवर चाहिए, ताकि साल भर आप पानी दे सकें इस नदी को, इस नहर को। और इन्हीं तीन कारणों से ये ज़्यादातर northern part of the country में पाए जाते हैं, उत्तरी भारत में पाया जाता है। क्या ये तीन पॉइंट समझ में आए? क्या ये तीन पॉइंट समझ में आए? आपको एक तो मैदान जैसा फ्लैट इलाका चाहिए ताकि आप इस फ्लैट इलाके में खुदाई करके एक नहर बना सको। फिर जो आप नहर बनाओगे उस नहर को पानी देने के लिए आपको एक नदी का सप्लाई चाहिए, तब तो इसको कनेक्ट करोगे कि इस न, इस नहर में पानी आए। आपने ये जो नहर बनाई है, ये जो कैनाल बनाई है, इसमें डेली पानी चाहिए आपको, तो डेली पानी देने के लिए आपको एक रेगुलर रिवर चाहिए जो सा, साल भर पानी दे सके, रेगुलर वाटर प्रोवाइड कर सके। ठीक है, तो और एक स्लोप चाहिए जिस ढाल में ये पानी बह सके। इसीलिए हम देखते हैं कि भारत की जो सारी प्रमुख नहरें हैं, जैसे इंदिरा गांधी कैनाल है, सतलज यमुना लिंक कैनाल है, ये पूरी इस इलाके में बनी हुई है। ये देखिए, ये मेजर नहरों का इलाका है, ये मेजर नहरों का इलाका है, वो इसी इलाके में बनेंगी। आप देख पा रहे होंगे। नहरों के फायदे क्या हैं, क्या बेनिफिट है? ये बाढ़ को कंट्रोल करता है। सिर्फ एक, एक सिंपल सा सवाल, मैं आपसे कोई रॉकेट साइंस नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं एक नदी है, इस नदी का नाम है ए, इस नदी का नाम ए है और इस नदी में हर साल बाढ़ आती है। ये हर साल नदी ओवरफ्लो कर जाती है, हर साल ये नदी ओवरफ्लो करती है और हर साल इसमें बाढ़ आती है। मैं कह रहा हूँ तुम्हारे पास इतना पानी है कि तुम अपनी नदी में समा नहीं पा रहे हो, क्यों ना हम ऐसा करें कि इसी ढाल में एक नहर यहाँ बना देते हैं, और इस नदी को थोड़ी सी खुदाई करके इस नहर से जोड़ देते हैं, कैनाल से जोड़ देते हैं। अब जब भी तुम्हारा पानी ओवरफ्लो होगा, ये पानी बह के इस कैनाल में बहने लगेगा। कहने का मतलब है हमारा बाढ़ कंट्रोल में आ जाएगी, फ्लड कंट्रोल हो जाएगा। क्या ये पॉइंट समझ में आ रहा है? फ्लड कंट्रोल हो जाएगी। कैनाल IRRIGATION का एक बड़ा फायदा है, नहर सिंचाई तंत्र का एक बड़ा फायदा है कि जो नदी बाढ़ से प्रभावित है, जहां बाढ़ आ रही है, आप उस बाढ़ का पानी दूसरी नहर में ले आओ, एक गड्ढे में बहा दो। आप बोलोगे वाह भाई वाह, इससे हमारा फ्लड कंट्रोल हो गया। दूसरा, लार्ज कमांड एरिया, बहुत बड़े एरिया को प्रभावित करता है ये। लार्ज कमांड एरिया बहुत बड़े एरिया को प्रभावित करता है, बहुत बड़े भूमि क्षेत्र को प्रभावित करता है। साथ ही साथ it is economic in long run, मतलब एक बार आपने नहर बनवा दी तो फिर वो सौ डेढ़ सौ साल के लिए बनी ही रहेगी, मतलब लंबी अवधि के लिए आर्थिक रूप से बेहतर है। ऐसा तो नहीं है कि रोज ही आपको एक नहर बनवानी पड़ रही है, ऐसा तो नहीं होता। तो ये बेनिफिट्स हैं, लेकिन नुकसान क्या है इसके? कुछ नुकसान भी हैं इसके, जैसे क्रिमिनल वेस्टेज ऑफ वाटर। इतना पानी वेस्ट होता है कि आप सोच भी नहीं सकते। नहर से कैसे सिंचाई करते होंगे, मुझे नहीं पता आप सोच पा रहे हैं कि नहीं। मैं आपको थोड़ा सा एक डायग्राम बना के बताता हूँ कि नहर से कैसे सिंचाई करते होंगे। सपोज कीजिए ये एक नहर है, ये एक कैनाल है, ये एक कैनाल है जिसमें से पानी बहता है। कभी नरसिंहपुर तरफ जाना हो तो देखना, इस तरीके से यहाँ के नदी और नहर से पानी बहता है। यहाँ पे खेत हैं सब, ये सब खेत हैं। इन खेतों को इस नहर से ऐसे छोटी-छोटी नालियाँ बना के ज्वाइन कर दिया जाता है, छोटी-छोटी नालियाँ, और फिर इस नहर से पानी इसमें आता है। लेकिन IRRIGATION यहाँ भी कैसा हो जाता है? Flood IRRIGATION. बात समझ में आ रही है मेरी? बात समझ में आ रही है? और इसीलिए जो वाटर एफिशिएंसी है या जल दक्षता है वो लोएस्ट है, लोएस्ट, सबसे कम है, लोएस्ट है।
Less than ten percent, दस परसेंट से भी कम है। अब आप मुझे एक सिंपल सी बात बताइए, इसके बाद क्लास खत्म करेंगे, बाकी कल पढ़ेंगे। मान लीजिए ये एक नदी आ रही थी, सतलज नदी, यहाँ पे हरियाणा है, यहाँ पे हरियाणा है, ये ऊपर पंजाब है। बहुत ध्यान से समझिए, कभी पंजाब पंजाब के कलेक्टर बन गए किसी रा उसके जिले के तो काम आएगा। अब सरकार ने बोला एक हम नहर बनाएंगे जिसको कहा जाएगा S Y L, Sutlej Yamuna link. एक नहर बनाई जिसमें सतलज को यमुना नदी से जोड़ा गया और ये लिंक बना दी गई। यमुना नदी यहाँ कहीं से निकल रही होगी, ये नदी को जोड़ दिया गया। सबसे पहले पंजाबी खड़ा हो गया, बोले ओए सतलज पंजाब की नदी है, तुम हमारा पानी हरियाणा को कैसे दे सकते हो? बिल्कुल सिद्धू मूसेवाला का एक गाना भी है बेटा, मैं आने वाला था उस चीज़ पे। हरियाणा वाले ने बोला पानी हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, वाटर is our right, पानी हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, water is our right. Punjab versus Haryana बहस शुरू हो गई। कहने का मतलब है कि कैनाल इतनी बड़ी बनती है कि इससे इंटर स्टेट डिस्प्यूट्स पैदा हो जाते हैं, अंतर्राज्यीय विवाद पैदा हो जाते हैं, जिसका उदाहरण है सतलज यमुना लिंक कैनाल। इसकी एक परेशानी और हमने पंजाब में देखी है और वो है सेलिनिटी या भूमि में लवणता। कई बार कैनाल के बीच में मिट्टी इट्टी जमा हो जाती है तो पानी में रुकावट आ जाती है, जिसको हम कहते हैं लॉगिंग, जिसको हम कहते हैं लॉगिंग। अवरोध आ जाते हैं जिससे पानी कम आता है फिर। तो ये कुछ नेगेटिव्स हैं।
कल हम देखेंगे बचे हुए दो जो हमारे हिस्से हैं। एक है टैंक। टैंक का इस्तेमाल साउथ के लोग करते हैं क्योंकि छोटा सा गड्ढा बना के उसमें पानी भरना आसान है। साउथ की कड़ी ज़मीन है, लावा ज़मीन है, तो उसमें आसान है। और टैंक के बाद हम आ जाएंगे ड्रिप और स्प्रिंकलर IRRIGATION में, और फिर देखेंगे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। कल ये टॉपिक ख़त्म करेंगे और उसके बाद हम शुरू करेंगे आफ्टर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। दो रिवॉल्यूशन एक ही दिन में पढ़ेंगे हम, तैयार होके आइएगा कि ज़्यादा पढ़ना है उस दिन। एक हम पढ़ेंगे ब्लू रिवॉल्यूशन, एक हम पढ़ेंगे वाइट रिवॉल्यूशन। ये दोनों हम एक ही दिन में ख़त्म करेंगे, एक ही दिन में निपटाएंगे इसको, ठीक है। चलिए, thank you so much. समझ में आई आज की क्लास? IRRIGATION समझ में आ रहा है? बाकी UPSC के क्वेश्चन भी कराएंगे और, ठीक है, चलो।